हाई गाईज वेलकम यूर फेवरेट यूटूब चैनल फेशल केर अन्सेल आज मैं फ्रेंड्स आप लोगों के लिए एक बहुत ही इजी टू मेंग होममेड नाइट क्रीम लेके आई हूँ जो बहुत ही एफेक्टिव है कोई भी स्पॉर्ट को रिमुव करने के लिए और स्कीन को फ्यार बनाने के लिए फ्रेंड मेरे पास बहुत सारे कॉमेंट्स आता है जो के बोलते हैं मैं ये क्रीम्यू स्की हूँ और करने से मेरा फ्यार्नेस तो बढाई नहीं उल्टा मेरा स्कीन ब्लैकिश हो गया मेरा आज मैं फ्रेंस आपको जो हो मेड नैचरल नाइट कीम बनाकी दिखाऊंगी इसको आप इस्तेमाल करके देखिए आपको 100% इससे बेनिफिट मिलेगा और ये आपका स्कीन टोन को लाइटनिंग करते रहेगा आपका स्कीन टोन को ब्राइटनिंग करेगा और आपका स्कीन मे कोई भी स्पोर्ट रहेगा तो यह रिमूब करेगा मैं इसमें जो जो इंग्रियेंस यूज करी हूं उसको देखके आपको कॉन्फिरेंट बढ़ जाएगा हां इससे काम होता है क्योंकि यह बहुत दिन से बहुत जुगों से एही रेमिडी हम लोग का मा तादी मा सभी लोग टेल हम इसी को इस्तेमाल करते थे पहले चलिए अभी अव मैं इसको बना के आपको दिखाती हूं यह Чंदन का पेस्ट आपको पहले तो में इंग्रियेंस को लेना है Second ingredient is aloe vera gel In aloe vera gel, friends, बहुत मात्रे में anti-oxidant और vitamin E रहता है जो आपका skin को resuminate करेगा, आपका skin में fairness लाएगा, आपका skin में wrinkle नहीं आने देगा आपका skin को एक younger looking skin देगा चलिए इसके साथ और आपको एड़ करना है lemon को lemon, friends, आपका skin tone को lightening करेगा, brightening करेगा आपका skin में कोई भी spot रहेगा तो उसको भी remove करेगा और इसके साथ आपको add करना है rose water को rose water, we friends, आपका skin tone को lightening करता है skin को soft and smooth बनाता है और आपका skin में fairness लाने में भी help करता है और कोई भी spot रहता है तो उसको भी remove करता है आपका skin को natural moisture देता है चली अभी मैं इस cream को बना के आपको दिखाती हूँ इसके लिए पहले तो आपको लेना है चंदन का paste को एक चमच मैं यहाँ पर एक चमच ही paste बना के मैं रखी थी यह एक चमच paste मैंने ले लिया और इसके साथ मुझे एड़ करना है तो इससे भी जादा ratio में लेके आप इसको mixing कीजिए और इसको फ्रीज में स्टोर कर लिजिए साथो दिन के लिए और इसके साथ आपको एड़ करना है रोज वाटर एक चमच और मैं इसमें एड़ करूंगी लेमन का जूस को लेमन का जूस आप लेनीजिए आधा चमच्वी जैद रखिए इसमें एक चमच चंबन पेस्ट ली हूँ और एक चमच अलोवे wenig । रोज़ वाटर ली हूँ आधा चमच लेमन का जूस ली हूँ या आपका स्कीन डार्क है उसको यह रिमूब करके आपका स्कीन को फियार एंड गॉर्ट लेस बनाएगा स्कीन को बनाने के बाद मैं अपने उपर और मेरे मॉडल के दोनों के उपर ही अपलाई करके आपको दिखाऊंगी इसका instant result तो आप देख पाएंगे पर इसको आपको लगातार यूज करना है लगातार आप यूज कीजिएगा तो आपको देखीगा सातो दिन में आपको फरक नजर आएगा फर्स इस वीडियो को देखने के बाद आपको अच्छा लगा तो लाइक जरूर कीजिए और मेरे वीडियो को में फेंड के साथ और रिलेटिव के साथ शेयर भी कीजिए ताकि वो लोग भी इसका बेनिफिट ले पाए और मेरे चैनल को अभी काभी सब्सक्राइब कर अइसे पूरा क्रीम जैसे लगाते हैं ऐसे पूरा चहरे पे लगाना है पूरा चहरे पे आखों के चारो तरफ पूरा लगा लीजिए और लगाने के बाद इसको देखिएगा दो मिन्ट बाद ही यह पूरा आपका स्कीन में एब्जॉर्ब हो जाएगा इसको ऐसा आपको के तरह यूज करना यानि बेट टाइम में इसको लगा के आपको सो जाना है सुबह उठके नॉर्मल वाटर से दो लेना है फिर जिनका स्कीन बहुत ज्यादा ड्राइ है वो इस तीम में थोड़ा सा ओलीव ओयल भी एड कर सकते हैं थोड़ा सा मतलब तीन चाट ड्रॉप जो म को दिखाती हूं इसको यह देखिए क्रीम यह मैं अभी अपने चेहरे पर अपलाई करोंगी यह फ्रेंस मैन और ओमन दोनों ही इस्तेमाल कर सकते हैं इसलिए मैं अपने उपर भी अपलाई करके आपको दिखा रही हूं ताकि आप लोग को कॉंट फिडें विले यह लगात कीजिए सब्सक्राइब करेंगे तो मुझे और भी इंत्रू मिलेगा नया नया विडियो लाने के लिए और फेंट के साथ रिलेटिव के साथ शेयर कीजिए ओके फेंट्स थैंक्स पर वाचिंग बाई एंड टेक कियर